नमस्कार, मैं नेहा और आप देख रहे हैं next9news nation. Lakhimpur Kheri कांड पर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई हुई और इसमें यूपी सरकार को जमकर फटकार लगाई गई। कोर्ट ने कहा कि यह यूपी सरकार द्वारा अब तक की गई कार्रवाई से संतुष्ट नहीं है। कोर्ट ने इस पर भी नाराजगी जताई कि अब तक मुख्य आरोपी आशीष मिश्रा की गिरफ्तारी नहीं हुई है। अब कोर्ट मामले की अगली सुनवाई दशहरे की छुट्टियों के बाद 20 अक्टूबर को करेगा। कोर्ट में यूपी सरकार की तरफ से सीनियर वकील हरीश साल्वे पेश हुए थे। उन्होंने मृतक किसानों की पोस्टमार्टम रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि मौत गोलियों लगने से नहीं हुई। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि मौत गोलियां लगने की वजह से हुई या किसी और वजह से, लेकिन मामला तो हत्या का ही है ना। लगता है यूपी सरकार ने सही और समुचित कदम नहीं उठाया। हम सीबीआई को केस नहीं देना चाहते, गंभीरता को देखते हुए कोई टिप्पणी भी नहीं करना चाहते, लेकिन यूपी सरकार को एक आम मामले की तरह आरोपी पर शीघ्र कार्रवाई लेनी चाहिए थी। सुप्रीम कोर्ट को हरीश साल्वे ने कहा कि अभियुक्त आशीष मिश्रा को नोटिस भेजा गया है, वो आज आने वाला था, लेकिन उसने कल सुबह तक का टाइम मांगा है। हमने उसे कल शनिवार सुबह 11 बजे तक की मोहलत दी है। सीजेआई ने पूछा कि जिम्मेदार सरकार और प्रशासन इतने गंभीर आरोपों पर अलग बर्ताव क्यों किया जा रहा है। कोर्ट ने कहा कि मामला जब 302 का है तो फिर बाकी मामलों की तरह गिरफ्तारी क्यों नहीं की गई। आखिर आप क्या संदेश देना चाहते हैं? 302 के मामले में पुलिस सामान्यतः क्या करती है? सीधा गिरफ्तार ही करती है ना। अभियुक्त जो भी हो, कानून को अपना काम करना चाहिए। चीफ जस्टिस ने पीठ की ओर से जारी आदेश में कहा कि कोर्ट सरकार की कार्रवाई से संतुष्ट नहीं है। कोर्ट ने कहा कि डीजीपी से कहा जाए कि घटनाक्रम के सबूत नष्ट ना हो, इसका ख्याल रखा जाए। कोर्ट ने यूपी सरकार से यह भी पूछा कि कौन सी एजेंसी जांच करेगी, यानी किसी और एजेंसी को जांच देने का भी संकेत दिया। कोर्ट में यूपी सरकार ने स्टेटस रिपोर्ट भी दाखिल की। इसमें पोस्टमार्टम रिपोर्ट का जिक्र किया गया और यह भी बताया गया कि घटनास्थल से दो खाली कारतूस मिले हैं। इसके अलावा एसआईटी के गठन की बात कही। कोर्ट ने इस पर भी फटकार लगाई कि एसआईटी में सिर्फ स्थानीय पुलिस अधिकारियों को रखा गया है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के घर पर दूसरा नोटिस लगाया गया। आज सुबह 10 बजे तक उनके बेटे आशीष मिश्रा को क्राइम ब्रांच दफ्तर पहुंचना था, लेकिन वह नहीं पहुंचा। आशीष मिश्रा के नहीं पहुंचने पर लखीमपुर पुलिस ने दूसरा नोटिस जारी किया है। ऐसी और खबरों के लिए बने रहिए next9news nation के साथ। धन्यवाद।